नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BookPillow यूट्यूब चैनल पर, जहां पर मिलते हैं आपको high quality book summaries, personal finance and stock market books की। आज मैं आपके साथ one of the best book जो लिखी गई है स्टॉक market से पैसे कमाने के ऊपर, beating the Street, जिसके ऑथर हैं Peter Lynch, इसकी डिटेल समरी आपके साथ शेयर करूंगा। ये वीडियो दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में हम सेवन लेसन सीखेंगे इस बुक से, दूसरे पार्ट में हम Peter Lynch के द्वारा बताए गए सबसे अमेजिंग टेन गोल्डन रूल्स को भी समझेंगे, जिससे कि आप स्टॉक market में एक प्रोफेशनल investor से भी ज्यादा रिटर्न्स कमा पाएंगे। ऑथर के बारे में बात करें तो Peter Lynch बहुत ही पॉपुलर एंड रिस्पेक्टेड investor हैं, जिन्होंने फिडिलिटी इन्वेस्टमेंट म्यूचुअल फंड को मैनेज किया था नाइनटीन सेवेंटी सेवन से नाइनटीन नाइंटी तक, और उस टाइम में Peter Lynch ने मैगेलन फंड, जो कि फिडिलिटी कंपनी की ही म्यूचुअल फंड थी, उनके फंड मैनेजर थे ये। तो जब इन्होंने ज्वाइन किया था तब इस म्यूचुअल फंड का एसेट अंडर मैनेजमेंट था एटीन मिलियन डॉलर्स का, और जब पीटर ने रिटायरमेंट ली तो इस म्यूचुअल फंड का एयूएम था fourteen billion dollars. On an average annually twenty nine point two percent का रिटर्न्स Peter Lynch ने अचीव किया, जो एस एंड पी फाइव हंड्रेड के उस पीरियड के रिटर्न से डबल था। तेरह साल तक twenty nine point two percent का रिटर्न्स कोई नॉर्मल व्यक्ति अचीव नहीं कर सकता है। इंडिया में ऑन एन एवरेज अगर सही म्यूचुअल फंड के साथ आप इन्वेस्टेड रहते हैं तो आपको बारह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न्स मिल सकता है। तो चलिए देखते हैं, अगर आपको twenty nine point two percent का रिटर्न्स मिलता अपने इन्वेस्टमेंट पे तो आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू कितनी होती तेरह साल बाद। अगर आपने पांच हजार रुपए महीने से एसआईपी शुरू की होती तो तेरह साल बाद आपके सात लाख अस्सी हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट वैल्यू करीब सत्तासी लाख रुपीस हो चुका होता। यही अगर आपको बारह परसेंट का रिटर्न मिलता तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू सिर्फ अट्ठारह लाख तक ग्रो हुआ होता। इसीलिए Peter Lynch को लोग लेजेंड मानते हैं। और एंड Peter Lynch की लिखी दो और बुक्स है, learn to earn and one up on wall street. ये दोनों बुक बिगिनर के लिए हैं और आपको इन दोनों बुक्स की समरी चैनल पर मिल जाएगी और आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बाकी दो बुक्स की समरी भी देख सकते हैं। तो चलिए beating the Street book की समरी शुरू करते हैं। Peter Lynch जब ग्यारह साल के थे तब उन्होंने अपने पिता को खो दिया, जिस वजह से उनकी माँ को काम करना पड़ा था घर चलाने के लिए। पीटर बहुत ज्यादा परेशान हो गए थे क्योंकि उनको अपनी माँ को फाइनेंशियली हेल्प करना था, तो उन्होंने कैडी का जॉब किया। कैडी यानी वो व्यक्ति जो गोल्फर्स के बैग्स उठाता है, और आप थोड़ी देर में ये जानेंगे कि कैसे ये जॉब उनके लिए लाइफ चेंजिंग होने वाला है। जैसा कि हमें पता है कि गोल्फ एक एक्सपेंसिव स्पोर्ट है, तो पीटर क्योंकि कैडी थे तो वो टॉप बिजनेस लीडर्स जो बड़ी-बड़ी कंपनीज में काम करते थे, जैसे Gillette, Polaroid and most importantly Fidelity company के कैडी बनते थे, जिससे कि वो उनकी बातें सुनते थे गोल्फ खेलते वक्त, और वो अक्सर स्टॉक्स के बारे में बातें करते थे, और इसी कारण इनका इंटरेस्ट आना शुरू हो गया स्टॉक market में। पर उनके घर पे बहुत ही नेगेटिव सोच थी स्टॉक्स के बारे में कि ये गैम्बलिंग है, इसमें सिर्फ अमीर लोगों के पैसे बनते हैं जिनके पास कोई इंटरनल सोर्स होता है, इसमें आम व्यक्ति के पैसे डूबते हैं सिर्फ। इसीलिए पीटर के घर वाले इनको स्ट्रिक्टली मना करते थे कि तुम कभी स्टॉक्स में इन्वेस्ट मत करना। फिर भी उन्होंने अपना पहला स्टॉक फ्लाइंग टाइगर एयरलाइंस का खरीदा था सेवन डॉलर्स पर शेयर में, और दो साल के बाद वो स्टॉक ग्रो हो चुका था थर्टी टू डॉलर्स पर शेयर पर, ऑलमोस्ट साढ़े तीन सौ परसेंट का रिटर्न्स। और इस इन्वेस्टमेंट से उन्होंने अपनी ट्यूशन फीस का एक बड़ा पोर्शन पे किया जब वो व्हार्टन बिजनेस स्कूल में पढ़ते थे। उसके बाद उनकी समर इंटर्नशिप लग गई फिडिलिटी कंपनी में और वहां से उनकी प्रोफेशनल स्टॉक मार्केट करियर की शुरुआत हुई। तो पहला लेसन इस बुक से है कि कोई भी इन्वेस्टिंग कर सकता है एंड अच्छे रिटर्न्स कमा सकता है। एक स्कूल टीचर ने अपने सेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स को कहा कि आप सभी को कंपनीज ढूंढना है जिसमें आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, पर छोटी सी कंडीशन ये है कि आप लोग जो भी कंपनीज को चुनोगे उसका आपको प्रेजेंटेशन देना पड़ेगा सबके सामने कि आपने उस कंपनी को क्यों चुना अपने इन्वेस्टमेंट्स के लिए। तो स्टूडेंट्स ने उन कंपनीज को चुना जिसके बारे में वो ऑलरेडी उनको पता था, जिससे कि प्रेजेंटेशन इजी हो सके एंड स्कूल के बाद ज्यादा मेहनत ना करना पड़े रिसर्च में। तो उन्होंने पॉपुलर एंड फेमस कंपनीज जैसे Nike, Disney, Coca Cola, McDonald's, Gap and Walmart जैसे कंपनीज को चुना इन्वेस्टमेंट के लिए। उस टीचर ने इनके पोर्टफोलियो को दो साल तक स्टडी किया। एस एन पी 500 यानी यूएस का इंडेक्स फंड जिसमें 500 सबसे बड़ी कंपनीज लिस्टेड हैं यूएस की, तो जनवरी 1990 से 31 दिसंबर 1991 के बीच 26.08% का रिटर्न्स दिया था एस एन पी 500 ने। वही सेवेंथ क्लास के बच्चों के पोर्टफोलियो ने 69.60% का रिटर्न्स दिया था। तो यहाँ हमने ये सीखा कि अगर हम इन्वेस्टिंग को बहुत ही सिंपल रखते हैं तो कोई भी शुरू कर सकता है एंड अच्छे रिटर्न्स कमा सकता है। यानी उन कंपनीज में इन्वेस्ट करना शुरू कीजिए जिसके बारे में आपको पता हो। Peter Lynch का एक बहुत ही पॉपुलर मैसेज भी है कि invest in what you know. पर फिर भी कई सारे लोग ये सोचते हैं कि दुनिया में एक से बड़े एक एक्सपर्ट हैं जिनका फुल टाइम काम ही है स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना, तो पैसे तो वो कमाएंगे ना, हम कहां से कमा पाएंगे पैसे। ऑथर Peter Lynch ने कई बार ये कहा है इस बुक में कि एक आम व्यक्ति के पास एडवांटेज होता है कि वो कई सारे स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकता है, पर एक प्रोफेशनल फंड मैनेजर को कई सारे अप्रूवल्स की जरूरत होती है किसी भी स्टॉक को चुनने से पहले। तो आपके पास जो एडवांटेज है उसका यूज कीजिए। दूसरा लेसन है फिक्स एसेट इन्वेस्टमेंट से कहीं ज्यादा बेटर है स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना। फिक्स एसेट इन्वेस्टमेंट जैसे एफडी या बॉन्ड्स या कोई भी ऐसी पॉलिसी जहां पर आपको 15-20 साल बाद एक फिक्स्ड अमाउंट मिलेगा। तो ऑथर का मानना है कि इन सबसे बेटर है कि आप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करें अपने पैसे को। उन्होंने इस बुक में कई सारे डेटा शेयर किया है कैसे लॉन्ग रन में स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने पे आपको ज्यादा रिटर्न्स मिलता है कंपेयर टू बॉन्ड्स। जैसा कि आप ये चार्ट देख सकते हैं retire before dad dot com से, इसमें ये दिखाया गया है कि अगर आपने में हंड्रेड डॉलर्स इन्वेस्ट किए होते स्टॉक्स में या शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स में या लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स में, तो 2022 में क्या रिटर्न्स आपको मिलता। यहाँ पे ग्रे लाइन है S and P 500 including dividends. आप देख सकते हैं कि आपके hundred dollars six hundred twenty four thousand dollars बन चुके होते। वही शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स में two thousand dollars and long term bonds में सिर्फ सेवन थाउजेंड डॉलर्स ही होते। जैसे अगर आप एफडी में इन्वेस्ट करते हो पांच लाख रुपए तो सात परसेंट का एनुअल इंटरेस्ट रेट से पच्चीस साल में आपको इंटरेस्ट मिलेगा करीब तेईस लाख रुपीस का। वही अगर आप इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हो और हम अज्यूम करते हैं कि आपको तेरह परसेंट का रिटर्न्स मिलेगा तो पच्चीस साल के बाद आपको एक करोड़ का इंटरेस्ट रिटर्न्स मिलता। इंडिया की बात करें तो आज भी पचानवे परसेंट से ज्यादा लोग एफडी में इन्वेस्ट करना प्रेफर करते हैं म्यूचुअल फंड्स एंड स्टॉक के कंपैरिजन में। यूएस में पचपन परसेंट लोग स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते हैं, यूके में तैंतीस परसेंट, चाइना में तेरह परसेंट और इंडिया में ये पांच परसेंट से भी कम है। तो दूसरा लेसन इस बुक से मैंने ये सीखा कि लॉन्ग टर्म में सही स्टॉक्स में इन्वेस्टेड रहने से आपको बाकी सारे एसेट से ज्यादा रिटर्न्स मिलेगा। तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आप अपना मेजर पोर्शन कहाँ इन्वेस्ट करते हैं, क्या वो स्टॉक्स है, रियल एस्टेट है या गोल्ड है या एफडी है। प्लीज कमेंट करके जरूर शेयर करें। तीसरा लेसन जो मैंने इस बुक से सीखा है वो है स्टॉक मार्केट से पैसे कमाने के लिए आपको science, art and leg work करना पड़ता है। साइंस क्योंकि आपको नंबर्स पढ़ने आने चाहिए, कंपनी की सेल्स, कंपनी की अर्निंग्स, कंपनी का स्टॉक प्राइस क्या अभी सही प्राइस पे ट्रेड हो रहा है या नहीं, कंपनी को ऊपर डेट कितना है, कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है। और इन्वेस्टिंग एक आर्ट है क्योंकि ये नंबर्स इजीली अवेलेबल है, पर क्या हर कोई सही डिसीजन ले पाते हैं इन नंबर्स को देखकर? अगर सिर्फ नंबर्स देखकर लोग सही स्टॉक्स चुन पाते तो अकाउंटेंट पूरे दुनिया के सबसे रिचेस्ट लोग होते हैं। सबसे सिंपलेस्ट एक्सप्लेनेशन ऑथर शेयर करते हैं कि अपने आप से पूछने के लिए कि इस कंपनी की स्टॉक्स क्यों लेनी चाहिए, इस कंपनी में ऐसी क्या खास बात है जिससे कि आप अपने मेहनत की कमाए हुए पैसों को इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। और इसका आंसर इतना सिंपल होना चाहिए कि आप एक पांच साल के बच्चे को भी समझा सको एंड जल्दी समझा सको, क्योंकि आपको पता है कि वो बच्चा कितना जल्दी बोर हो जाएगा। ये बिल्कुल भी स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है, पर अगर आप एशियन पेंट में इन्वेस्ट करते हैं तो आप पांच साल के बच्चे को कुछ ऐसे बताओगे कि बेटा मैंने एशियन पेंट कंपनी में इन्वेस्ट किया है क्योंकि वो बहुत ही अच्छे पेंट्स बनाते हैं, आपके रूम की भी पेंटिंग हमने एशियन पेंट से ही करवाई है। एशियन पेंट्स बहुत ही बड़ी एंड फेमस कंपनी है जो बहुत सारे पेंट्स बनाती है। जब आप बड़े हो जाओगे तब तक एशियन पेंट्स और बड़ी हो चुकी होगी, इसीलिए मैंने इसमें इन्वेस्ट किया है। तो आपका भी स्टोरी बहुत ही सिंपल होना चाहिए किसी भी कंपनी के बारे में। और तीसरा है लेग वर्क यानी hard work. Investing hard work इसीलिए है क्योंकि इसमें आपको बिजनेस मॉडल्स को समझना आना चाहिए, उनके ऑपरेशंस को देखकर की पॉइंट समझ आना चाहिए और साथ ही साथ अप टू डेट रहना पड़ेगा आपको उस इंडस्ट्री में क्या चल रहा है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑथर इस बुक में शेयर करते हैं कि अपने इमोशंस को कंट्रोल करना एंड एक लॉन्ग टर्म व्यू रखना। तो जब आप science, art and hard work तीनों को अच्छे से मिक्स करेंगे तब आपके गलत स्टॉक्स चुनने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। इसका एडवांस मीनिंग है कि आपको कंपनी की क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव एनालिसिस करनी आनी चाहिए। चौथा लेसन है, आप स्टॉक मार्केट के डायरेक्शन को कभी भी टाइम नहीं कर सकते। इससे फर्क नहीं पड़ता है कि कोई कितना बड़ा इकोनॉमिस्ट है या कितनी उसके पास डिग्रीज हैं, पर वो प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि मार्केट आने वाले एक महीने में या एक साल में किस ओर जाने वाला है। इस पर Peter Lynch ने कहा है, हर एक व्यक्ति को यह समझना पड़ेगा कि स्टॉक मार्केट के प्राइसेस ऊपर नीचे जाते हैं, ज्यादा बार नीचे जाते हैं, इसीलिए अपने अंदर पेशेंस के स्किल्स को डेवलप कीजिए। जैसे ये सेंसेक्स का एनुअल रिटर्न्स चार्ट है, आप देख सकते हैं कि कई बार सेंसेक्स ने नेगेटिव रिटर्न्स भी दिया है, तो कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि कब फ्यूचर में ये फिर से नेगेटिव रिटर्न्स आ सकता है। तो अपना ध्यान आपको सही कंपनीज पर रखना है, ना कि मार्केट कब ऊपर है या नीचे है, इस पर आपको कम फोकस करना है। पांचवा लेसन है, दो डेंजरस चीजें जो लोग कहते हैं स्टॉक मार्केट में। नंबर वन, ये स्टॉक इतना नीचे आ गया है, अब ये इससे और नीचे नहीं आ सकता है। इस पॉइंट को समझाने के लिए मैं आपको मुकेश अंबानी के बड़े भाई अनिल अंबानी की कंपनी रिलायंस कम्युनिकेशन की शेयर प्राइस से समझाऊंगा। जैसा कि आप इस ग्राफ में देख सकते हैं कि सेवेंथ जनवरी 2008 को इनका शेयर प्राइस था 792 रुपीस पर शेयर। एक साल के बाद इनका शेयर प्राइस 137 रुपीस पर ट्रेड कर रहा था। तब कुछ लोग ने शायद ये सोचा होगा कि अब ये शेयर इतना डाउन आ चुका है, अब इससे नीचे नहीं आएगा, लेकिन अगर आप आज इनका शेयर प्राइस देखें तो ये एक रुपए में बिक रहा है। तो Peter Lynch ने भी इस बुक में मेंशन किया है कि आप ये प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि कौन सा शेयर कितना नीचे जा सकता है। अब इसका ठीक उल्टा है नंबर टू, ये स्टॉक अब बहुत ऊपर आ चुका है, इससे ऊपर अब ये नहीं जाएगा, अब ये यहाँ से नीचे गिरेगा, ऐसा भी बहुत सारे लोग सोचते हैं। इसके भी कई सारे इंडियन एग्जाम्पल हैं जहां पर लॉन्ग रन में ग्राफ ऊपर की ओर ही है, जैसे कि आप देख सकते हैं एचडीएफसी बैंक का शेयर प्राइस। तो इन दो डेंजरस पीस ऑफ एडवाइस से बचने के लिए Peter Lynch कहते हैं अपना फोकस बिजनेस के ऊपर होना चाहिए, ना कि उसके सिर्फ स्टॉक प्राइस पे। अगर बिजनेस ग्रो करेगा तो उसका स्टॉक प्राइस उसे फॉलो करेगा। लेसन नंबर सिक्स पिछले लेसन का एडवांस वर्जन है। हमें फोकस करना है बिजनेस के अर्निंग्स पर। Peter Lynch कहते हैं कि एक कंपनी की अर्निंग्स और उसका स्टॉक प्राइस में एक डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है। अगर एक कंपनी अपने अर्निंग्स को बढ़ा रही है हर साल तो तीन चीजें होगी। नंबर वन, ज्यादा इन्वेस्टर्स इंटरेस्ट दिखाएंगे एंड उस कंपनी में और इन्वेस्ट करेंगे। नंबर टू, कंपनी की वैल्यूएशन इंक्रीज होगी। अगर एक कंपनी कंसिस्टेंटली अपना अर्निंग्स बढ़ा रही है तो उसका परसीव्ड वैल्यू बढ़ता है, जिससे कि पीई रेशियो इंक्रीज होता है। नंबर थ्री, कंपनी अपने अर्निंग्स को री इन्वेस्ट कर सकती है और अपने ग्रोथ पोटेंशियल को बढ़ा सकती है, जिससे कि लॉन्ग रन में स्टॉक प्राइस भी ऊपर जाएगा। तो लेसन नंबर सिक्स में हमने सीखा कि सारे फैक्टर्स में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है कंपनी की अर्निंग्स। अब आते हैं लेसन नंबर सेवन पे, अपने स्ट्रेंथ को यूज कीजिए, यानी आप जिस इंडस्ट्री में काम करते हैं या जिस इंडस्ट्री की आप पढ़ाई कर रहे हैं, वैसे कंपनी से अपनी स्टॉक इन्वेस्टिंग की रिसर्च शुरू कीजिए और जहां आपको एडवांटेज दिख रहा है वहां इन्वेस्ट कीजिए। अगर आप एक केमिकल इंजीनियर है तो आपके पास एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है इस सेक्टर का, तो आप केमिकल कंपनीज को बेटर तरीके से कंपेयर कर सकते हैं। इससे आप ऐसी कंपनीज को ढूंढ पाएंगे जो कि फंड मैनेजर अवॉइड करते हैं या ढूंढ नहीं पाते हैं। ऑथर कहते हैं कि अंडर वैल्यूड अपॉर्चुनिटीज को ढूंढने के लिए, यानी ऐसी कंपनी के शेयर्स पर आपको फोकस करना है जिस पर मार्केट ध्यान नहीं दे रही है क्योंकि वो एक अनअट्रैक्टिव इंडस्ट्री में है। तो ये थे टॉप सेवन लेसन जो मैंने सीखी हैं from the book beating the street, जिसके ऑथर हैं Peter Lynch. अब मैं आपके साथ शेयर करूंगा golden rules from Peter Lynch. वैसे बुक में 25 गोल्डन रूल्स हैं, तो मैंने इसे शॉर्ट किया है सिर्फ 10 गोल्डन रूल्स में, जिससे कि आप कम टाइम में ज्यादा सीख सको। रूल नंबर वन, यदि आप कोई काम नहीं करते हैं तो इन्वेस्ट करना मजेदार, रोमांचक और खतरनाक है। रूल नंबर टू, शेयर बाजार के प्रोफेशनल एक्सपर्ट को मात देने के लिए अपने ज्ञान और अनुभव का उपयोग करें। रूल नंबर थ्री, आप झुंड को नजरअंदाज करके प्रोफेशनल एक्सपर्ट को हरा सकते हैं। रूल नंबर फोर, हर स्टॉक के पीछे एक कंपनी होती है, पता लगाइए कि ये क्या कर रहा है। Rule number five, stock price की ग्रोथ लॉन्ग टर्म में बिजनेस के ग्रोथ से होती है। आपको पता होना चाहिए कि आपने किस स्टॉक को क्यों खरीदा है, बस ये सोच लेना कि ये ऊपर जाएगा, ये बेवकूफी है। रूल नंबर सेवन, रिस्की या स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट ज्यादातर लॉस करवाता है, इससे जितना ज्यादा बच सके उतना आपके लिए अच्छा है। रूल नंबर एट, स्टॉक्स खरीदना या बेचना बच्चे पालने की तरह होता है, आपको उतना ही स्टॉक्स खरीदना है जितना कि आप हैंडल कर सके। रूल नंबर नाइन, अगर आपको सही कंपनीज नहीं मिल रही है इन्वेस्ट करने के लिए तो आप अपने पैसे बैंक में ही रखिए जब तक कि आपको सही स्टॉक ना मिल जाए। एंड रूल नंबर टेन है, कभी भी बिना कंपनी की बैलेंस शीट पढ़े उसमें इन्वेस्ट ना करें। तो ये था detail summary of the book beating the street, जिसके ऑथर हैं Peter Lynch. और ये ओवरऑल हम इंडिविजुअल इन्वेस्टर को मोटिवेट करते हैं अपने मेहनत से कमाए हुए पैसों को सही कंपनीज में इन्वेस्ट करने के लिए, जिससे कि हम फाइनेंशियल फ्रीडम की ओर बढ़ सकें। ऐसे ही डिटेल समरीज के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन को भी दबा सकते हैं रेगुलर वीडियो के अपडेट्स के लिए। अगर आपको इन्वेस्टमेंट शुरू करना है तो डिस्क्रिप्शन में एंड पिन कमेंट में आपको एक लिंक दिया हुआ है, वहां से आप अपना फ्री डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और डिटेल समरी के साथ। तब तक के लिए कीप रीडिंग, कीप ग्रोइंग।